जीवन के कडवे सत्य अगर आप किसी व्यक्ति के सौ काम कर दोगे और एक मना कर दोगे तो आपको उन सौ काम करने के लिए साबासी नहीं मिलेगी बलकि उस एक काम ना करने पर गाली ज़रूर मिलेगी अगर एक महले में सौ लोग रहते हैं और वहां नौ लोग बहुत पैसे वाले और वेल सेटल्ड है और एक आदमी गरीब है और उसका काम या उसकी नौकरी उतनी अच्छी नहीं है तो उस गरीब आदमी की बात को कोई भी उतनी अहमियत नहीं देगा चाहे वो कितना ही समझदार और अच्छी बाते क्यों ना करता हो वो इसलिए क्योंकि हमारे समाज में जिसके पास ज़्यादा पैसा है लोग उसी को ज़्यादा समझदार और अकल मन समझते हैं गरीब आदमी कितना भी समझदार और ग्यान की बाते करने वाला क्यों ना हो पर उसकी बात को कोई भी आहमियत नहीं दी जाती। कुछ लोग हमारे आसपास ऐसे भी होते हैं जो कि अपने से ज़्यादा समझदार और अच्छा किसी को नहीं समझते। उनका मानना है जो वो कह रहे हैं या कर रहे हैं बस वही ठीक है। वो दूसरों की बात सुनने और समझने को बिलकुल तयार नहीं होते हैं। दोस्तों, लोग कहते हैं कि मेहनत करने से सफलता और काम्याबी मिलती है। लेकिन यह बात सौप्रतिसत सत्य नहीं है। मैं ऐसा नहीं कहता कि मेहनत नहीं करनी चाहिए। मेहनत तो जरूर करनी चाहिए लेकिन ये जरूरी नहीं कि आपको काम्याबी मिलेगी ही मिलेगी अगर सिर्फ मेहनत करने से ही काम्याबी मिल जाती तो लाखों लोग ऐसे हैं जो रात दिन काम करते हैं मेहनत करते हैं पर फिर भी सिर्फ गुजारा ही कर पाते हैं आपके आसपाच कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो कि जादा कुछ नहीं करते फिर भी उनके पास बहुत धन दौलत और नाम सब कुछ होगा हमारी काम्याबी में जितना महत्वे महनत का है उतना ही हमारे नसीब का भी है अगर नसीब में नहीं है तो कितना भी महनत कर लो आपको काम्याबी नहीं मिलेगी लेकिन प्रयास करना नहीं छोड़नी चाहिए सब लोग कहते हैं कि पैसा भगवान नहीं है लेकिन पैसा भगवान से कम भी नहीं है उसका उदारण आप एक मंदीर से ले लीजिए अगर आप मंदीर में जादा पैसा चढ़ाएंगे तो मंदीर का पुजारी भी आपको अलग लाइन में ले जाकर बिलकुल भगवान की मुर्ती के पास बिठा कर पूजा करवाएंगे इसलिए आजकल के जमाने में तो पैसा भगवान से भी बड़ा है अगर आप किसी को जरूरत से जादा महत्व या समान समान दोगे तो वो आपके उस मान समान की कदर नहीं करेगा